हेलो स्टुटेंट्स आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ बाल मुगंद मौर्या और आप देख रहे हैं ग्यान एक्सपी तिस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 6 अक्टूबर 2018 के डिक्पल सी एक्जाम में पूछे गए कुछ इंपोर्टेंट क्वेशन्स आफ् स्पीड कितनी होते हैं जिसको kbps में बता ना था यहां पर दिखिए जो प्रफोषा होते है उसकी स्पीड होती है फॉतर और प्रोग्रमों को तो यहां पर hier होगा false क्योंकि folder से files को manage करता है ओके next question है name और domain name को add the rate से अलग होता है ऐसा कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे question बिल्कुल true है काफी common है कई बार पूछा जा चुका है next question है bank किस पर loan लेता है ऐसा कुछ लिखा हुआ है जबकि यहाँ पर होना चाहिए bank किस पर ब्याज लेता है तो यहाँ पे second option आपको दिखीगा read जो कि बिल्कुल सही option होगा इन्होंने mark सही किया है next question है excel में किस function की सहायता पोडांग value प्राप्त कर कर सकते हैं ऐसा कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है तो यहाँ पे दिखीए पोडांग value होती है integer value integer value जो कि non decimal होती means points वाले values नहीं होते हैं तो यहाँ पे trunk एक function होता है जिसको हम use कर सकते हैं पोडांग means integer value निकालने के लिए या फिर हम एक function होता है int जो कि इसमें options में नहीं दिया है उसको भी हम use कर सकते हैं तो यहाँ पे option दिया है पहला trunk जो कि बिल्कुल सही option है next question है excel में trunk और int की सहायता से पोडांग value प्राप्त कर सकते हैं तो यहाँ पे दिखी next question वही है तो यहाँ पे question बिल्कुल सही होगा true होगा क्योंकि trunk और int से हम integer value या पूरांग value निकाल सकते है next question है किस topology में terminator का प्रियोग होता है तो इन्होंने answer दिया है bus topology जो कि बिल्कुल सही है terminator आप लोगों को साहिद कुछ लोगों को पता होगा क्या होता है नहीं पता तो मैं बता रहूँ क्या होता है अब यहां पर देखी इस जगे पर हमें terminator लगाना होता है और यहां पर भी terminator लगाना होता है इसका मतलब यह होता है कि जब signals यहां पर जा रहे होते हैं तो यह उनको absorb कर लेता है इसी तरीके से यहां पर जो signals आ रहे होते हैं अगर इधर से आ रहे हैं तो इनको यह एबजार्ब कर लेता है, ताकि यह वापस बैक ना हो, ताकि कोलीजन ना हो हमारे लाइन्स में, या किसी तरीके का ट्रैफिक ना हो, क्योंकि इससे काफी सारी प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, इस वज़े हम यहां पर यूज करते हैं, टैमिनेटर, ओके, तो नेक्स question देखते हैं, तो next question है, previous seat पर जाने के लिए, किस shortcut की से रिटर पूछा गया है, किस shortcut की का प्रियोग करते हैं, तो यहां पर इन्होंने बिल्कुल सही mark किया है, control plus page up से हम previous seat पर जा सकते हैं, ओके, next question है, किस case की सहायता से हम, smalls को capital में convert कर सकते हैं, ऐसा कुछ यहां पर लिखा हुआ है, तो देखिए, जो case change करने के लिए एक option होता है, मैं पास upper case, जो कि small letters को capital letters में convert करता है, इन्होंने mark किया है, बिल्कुल सही mark किया है, और यह option आपको change case में मिलेगा, ओके, इन्म से कौन सा HTML से आसान होता है, तो इन्होंने options नहीं दियें, इस question का correct answer बता पाना possible नहीं है, क्या-क्या options से उस पर depend करेगा, इस question का answer, ओके, next question, amazon.com में सभी के लिए क्या जरूरी होता है, यह भी हमें incomplete सा question लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे user ID और email ID या login ID में भी पूछा होगा question, तो यहाँ पे सिर्फ domain name, website, address, तो यहाँ पे question मुझे incomplete सा लग रहा है, अगर आपके पास complete question है, तो हमें comment करके बताएगा, मैं इ इसा एक ही piece दर्जाता है, तो बिल्कुल सही यहाँ पे, हर एक piece का एक unique URL होता है, next question है, GUI का full form graphical user interchange होगा, तो यहाँ पे question होगा false, क्योंकि graphical user interface, इसका full form होता है, GUI का, ओके कुछ और questions हैं, जो देख लेते हैं, ओके तो next question है, ISP का full form internet security provider होता है, तो यहाँ पे question होगा false, क्योंकि ISP का full form होता है, internet service provider, ओके तो next question है, email में भेजे हुए संदेशों को client manage करता है, email client manage करता है, जो कि बिल्कुल सही, email client एक हमार application होता है, जो कि send and receive, जितने भी तैके के email होते हैं, उन सभी को manage करता है, तो यहाँ पे question होगा true, अगला question है, इन में से कौन सा option file menu में नहीं होता है, बहुत simple सा question है, और यहाँ पे एक बहुत simple सा answer दिया है, delete, जो कि बिल्कुल सही है, next question है, half-duplex में एक ही समय पर दोनों तरफ से data भेजा जा सकता है, या भेज सकते हैं, तो यह question होगा false, क्योंकि हम एक टाइम पे एक ही तरफ half-duplex में data भेज सकते हैं, next question है, shift plus tap की सहायता से उपर वाली cell में जा सकते हैं, तो यहाँ पे दिखी एक question होगा false, यहाँ पे इन्होंने answer भी लिखा है, left cell में जा सकते हैं, तो जिस cell पे आप होंगे उसके previous cell में जा सकते हैं, या उसके left में आप shift कर सकते हैं, shift plus tap की से, okay next question है, किस topology में cables समांतर क्रम में जुड़े होते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने दिया answer bus topology, जो कि बिल्कुल सही है, अगला question है, bus topology में एक जगा cable कटने से पूरा network या system बंद हो जाता है, तो यहाँ पे question होगा false, क्योंकि bus topology में कोई एक single cable कटने से network बंद नहीं होता है, जब तक हमारी main server cable नहीं कटती है, तब तक हमारी bus topology में, किसी भी तहीं के कोई problem नहीं आती है, जो terminal कटता है, सिर्फ वो network से बाहर होता है, बाकी सारे terminals हमारे उससे से connect रहते हैं, और वो proper काम करते रहते हैं, कुछ और questions हैं, जो देख लेते हैं, काफी important है, तो next question है, प्रदान मंत्री जीवन जुवती भीमा यूजना में कितना risk cover मिलता है, तो 2,00,000 काफी common question है, अगला question है, presentation को कैसी close करते हैं, या पर point लिखा हुआ है, ये powerpoint presentation में भी होगा, तो close करने के लिए हम close option का यूज करते ह क्या options होंगे, इसमें उस पर depend करेगा किसका correct answer क्या होगा, वैसे हम terminate करने के लिए, या close करने के लिए use करते हैं, close option या close button का, next question है, दो बैक्तियों का email address एक ही होता है, तो यहाँ पर question होगा, false, अगला question है, email को भीजने के लिए, किसका pre-work करते हैं, तो यहाँ पर उस locator, okay, next question है, email के अन्वानचित message किस box में रहते हैं, तो यह होता है spam box, यहाँ पर दिया हुए option C, यहाँ बिलकुल सही option होगा, next question है, paragraph alignment में कौन सा नहीं है, तो देखिए, paragraph alignment right होता है, left होता है, और justify होता है, यहाँ पर horizontal दिया हुए option C, जो कि correct option होगा, यह paragraph alignment नहीं होता है, okay, next question है, कौन एक प्रकार से नहीं है, तो देखिए, and, not, or, यह हमारे logic gates होते हैं, जबकि यहाँ पर if दिया है, तो यह अलग है, यह हम conditions के लिए उच करते हैं, जबकि and or not हमारे क्या होते हैं, logical gates होते हैं, तो यहाँ पर if, इन से match नहीं करता है, means correct option होगा D, अगला question है, internet से government को प्रसासनिक कारी करना सुलब हुआ है, तो काफी यह question true होगा, क्योंकि इससे काफी सारे काम ऐसे होते हैं, जो government online की वज़े से बहुत easy तरीके से कर पाता है, तो यहाँ पर question होगा true, next question है, mozilla firefox एक antivirus है, जो कि बिलकुल पूरी तरीके से false होगा, mozilla firefox एक हमारा browser है अगला question है, किसी file को drag करके दूसरी folder में डालने पर, वह अपने स्थान पर ही रहेगी, तो यहाँ पर देखिए, यह question कुछ कह रहा है, और options यहाँ पर कुछ अलग दिये गए है, तो इस question, यह थोड़ा सा confuse कर रहा है question, यहाँ पर copy अगर आप drag करके किसी folder में, दूसरी folder में डालते हैं, तो क्या होता है, वो move हो जाता है, और copy करने का मदलब होता है, कि उसकी original copy वहीं पर रहती है, duplicate copy किसी दूसरी जगे चलिए जाती है, तो यहाँ पर जो options दे रहे हैं, उस पर बेसी questions नहीं बनता है, मेबी इस question में कुछ correction रहोगा, या इनको सही से याद नहीं र बदलते हैं, तो हम ये color बदलने के लिए आप theme में जा सकते हैं, या slide master में जाके आप color बदल सकते हैं, ओके next question देखते हैं, तो next question है, government district पर communication कैसे होता है, तो यहाँ पर देखिए, domain name दिया गया है, जो कि gov.in होगा, बिल्कुल सही option होगा, option d यहाँ पर correct option होगा, next question है, excel में किस sheet पर कार कर रहे हैं, या कहाँ प्रदर्सित होता है, तो देखिए, किस sheet पर काम कर रहे हैं, यहाँ पर question थोड़ा सा confuse करेगा, यहाँ पर किस workbook पर काम कर रहे हैं, तो आपको दिखेगा, उपर title बार में, और जो किस sheet पर काम कर रहे हैं, वो आपको दिखेग का नीचे स्टेटस बार में तो option B यहां पर करेक्ट option होगा ओके नेक्स क्वेशन है excel का प्रथम सेल A1 है जो कि बिल्कुल साही होगा नेक्स क्वेशन है अपने मित्र को email send करने के लिए क्या जरूरी है तो उसका email रहता है options याद नहीं रहते हैं तो कुछ options लोग खुद से add कर देते हैं तो यहां पर भी सायद इसी तरीके से कुछ हुआ हो लेकिन इस question का correct answer होगा email id कि उके तो next question है www web browser है तो एक question होगा true क्योंकि www हमारा एक non-gly based सबसे पहला web browser था अगर हम graphical user interface की बात करें तो mozac सबसे पहला web browser है तो इस case में question होगा true ओके अगला question है email में e-card है तो बहुत सिंपल सा question है electronic e का मतलब होता है यहां पर अगला question है net escape navigator क्या है तो यहां पर web browser होता है यह आगला question है page को favorite करने से वह save हो जाता है तो यहां पर question होगा false क्योंकि page save नहीं होता सिब उसका URL होता है वो save होता है next question है building या एक कमरे तक सीमित network है जो option यहां पर होगा land correct option होगा अगला question है system पर कोई file खोलने पर पहले से खुली हुई file बंद हो जाती है तो यह question होगा false ऐसा नहीं होता है file close नहीं होती है अगला question है hardest को secondary memory भी कहा जाता है तो यह question होगा बिल्कुल सही true होगा next question है संग्रहन के लिए goal goal होता है means memory की बात की जा रहे तो यहां पर second option है CD यह correct option होगा next question है excel में seat को vertical divide कर सकते हैं but not horizontal तो यहां पर question होगा false क्योंकि हम vertical और horizontal दोनों तरीके से seat को divide कर सकते हैं okay तो इस video lecture में बस इतना ही अगर इस से related कोई question है तो आप नीचे comment में पूछ सकते हैं अगर video पसंद आया तो please like जरूर करिएगा साथ में हमारे videos को आप अपने friends के साथ भी share करते रहे okay thank you thank you for watching